नमस्कार दोश्तों हमारे चैनल पर आपका हारदिक्स वकत है सुगर चाहे 380 हूँ या फिर 480 या फिर कितनी भी पुरानी से पुरानी हो इसका आदा चमच गरम पाने के साथ लेने से सुगर रोग हो जाएगा हमेशा के लिए जड़ से खतम दोस्तों आज भारत में हर पांच में से एक व्यक्ति को डाइबटीज है और यह एक ऐसी बीमारी है जिसमें रोगी के खून में गुलकोज की मातरा अवसकता से अधिक हो जाती है दोस्तों हम जो खाना खाते हैं वह पेट में जाकर अनर्जी में बदलता है इसे गुलकोज कहते हैं अब काम होता है इस अनर्जी या गुलकोज को हमारी बोडी में मौझूद लाखों सेल्स के अंदर पहुँचाना और यह काम तभी संभव है जब हमारे अगनासे में परि अन्य रूप से नहीं होती, तब हम बोलते हैं कि इस व्यक्ति को मदु में हैं, और दोस्तो ये मदु में ही है, सुगर की बीमारी ही है, जिसके कान हमारा सरीर बीमारियों का घर बन जाता है, और हमारी सरीर में त्रहें त्रहें की बीमारियां लग जाती हैं, दोस्तो आपने देखा भी होगा, जिस भी आप सुगर के मरीज को दिखी नहीं, उसको सुगर के साथ कोई अन्य बिमारी जरूर होगी, किसी को Heart Blockage की समस्या होगी, किसी का Blood Pressure High रहता होगा, किसी की Kidney Val होगी, किसी को Liver की समस्या होगी, किसी को Cubs, पेट में Gas या Esthetic की समस्या होगी, या पेट एक अकिले सोगर रोग के कान ही क्योंकि इस सोगर रोग हमारी सरीर की immune power रोगों से लड़ने की सक्टी को कम जोर मना देता है जिससे हमारा सरीर बीमारियों का घबा जाता है लेकिन दोस्तों आपको घपराने की जरूरत नहीं है क्योंकि आज की इस व्रियों में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताएंगे यदि आप इसके आदे चमच का हर रोच गरम पाने के साथ सेवन करते हैं तो चाहे आपका सुगर कितना भी रहता हो और कितना भी पुराने से पुरान हो वो जड़ से खतम हो जाएगा दोस्तो हम बात कर रहे हैं मदुमे की रामबान ओस्ती काला जीरा अर्थार्थ कलोंजी के बारे में दोस्तो कलोंजी एक चमतकारी को ओस्ती है और आयुरुवेद में तो कलोंजी के बारे में कहा जाता है कि कलोंजी मोत को छोड़ कर सरीर के हर मर्च की दबा है यनि कि हर बीमारी का इलाज कर सकती है बस आपको लेने का सही तरीका पता होना चाहिए दोस्तों टाइप टू दैब डिच के रोगियों के लिए कलोंजी बहुत अधिक महत्यपों है और मदुमे की वज़े से जो अन्ने बीमारियां होती या सरीर के दूसरे अंगों को नुकसान पहुंचता है उसमें भी ये बहुत अधिक लाब करी है तो आएए दोस्तों जानते हैं कि कलोंजी हमें कैसे बचाती है इन सबी रोगों से भारतीय पाक कलमे मसालों के इस्तमाल का दोस्तों अलग ही महत्यप है मसाले नहीं सिरफ सेश है कलोंजी हर रोज सिर्फ दो ग्राम की मातरा में कलोंजी खाने से मधुमे में बहुत अधिक लाब होता है कलोंजी सरीर के सभी अंगों के लिए बहुत अधिक फाइदिजिन्द हैATOR और इसके उपयोग से बहुत त्रह के हमारे सिरीर को लाग होते हैं. शरीर की ऐसी कोई भी वीमारी नहीं है जिसमें कलोंजी को व्योग नहीं हो या उसको कलोंजी जड़ से खतम नहीं करती हो. लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सिरफ डायबरटीज के बारे में. क्योंकि यदि हम सभी रोगों के बारे में आपक तो वीडियो बहुत अधिक लंबी हो जाएगी। तो चलिए जानते हैं कलोंजी से कैसे आप diabetes का इलाज कर सकती है। दोस्तों कलोंजी दो प्रकार से diabetes का इलाज करती है। पहला कलोंजी पैनकिरियाज को उत्तेजित करके अधिक insulin का निर्मान करवाता है। जिससे सरीर में मौझूद गुलकोच, सरीर के सेल दवारा असानी से ग्रहन कर लिया जाता है। ऐसा इसमें मौझूद थाइमो की उनून के कान होता है। जिससे प्रकृतिक रूप से सरीर में रख सरक्रा का लेवल कम हो जाता है। और दूसरा, दूसरे तरीके से कलोंजी जो काम करेगी, वो काम करेगी AGE, Advanced Glycation End Product, जो सीधे तोर पर बहुत सारी Degenerative विमारियों का कानग हैं, जिन में विसेज तोर पर Diabetes, Chronic Renal Failure, हडियों का कमजोर हो जाना, गठिया, Alzheimer जैसे विमारिया हैं, इससे किड़नी और लीवर को भी बहुत अधिक नुकसान होता है, यानि कि दोस्तों, यदि आप कलोंजी का सेवन करेंगे, अगर सवस्त व्यक्ति कलोंजी का सेवन करेगा, तो उसको जिन्दगी में कभी Diabetes नहीं होगी, यदि वो हर रोज आदा चमच कलोंजी का सेवन गुनबने पाने के साथ करेगा, कलोंजी सीधे सीधे इस Advanced Glycation End Product AGE को बनने से रोग कर इन सभी विमारियों से हमारे सिरीर को बचाता है, कलोंजी के सेवन से मदुमे के कान आखों के रोग विशेशकर मोतियविन और जो आखों की दृष्टी यानि की आखों की रोशनी कमजोर होती है, उसका भी हमें सामना नहीं करना पड़ता, यदि आप कलोंजी का हर रोज सेवन करेंगे, तो इससे डाइबटीज के कान आपको किडनी फैलियर का डर नहीं होगा, यदि आप कलोंजी का हर रोज सेवन करेंगे, तो इससे डाइबटीज के कान आपको ब्लड प्रेसर की बीमारी लगनी की आफना भी ना के बराबर रहेगी तो दोस्तों आपको हर रोच चाहे आपको डाइबटीज है या फिर आप सवस्त हैं आपको हर रोच आदा चमच कलोंजी का प्रयोग जरूर करना चाही गुनगुने पानी के साथ यदि आप अपने सरीर के रोग प्रत्रोदक्षमता रोगो यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमार सबी आने वाली वड़ियों की नोट के सां आत रहे धन्यवा दोस्त।